मस्कार सभी को, मैं नवनीद गोतम, नवनीद गोतम स्क्लासिस और फिजिक्स में आप सभी का स्वागत करता हूँ तो आज की ये वीडियो, आपके BSE 4th semester की जो फिजिक्स की वीडियो लेक्चर्स हैं, है ना, और साथ में PDF नोट्स हैं उन से संबंदित है, तो कई स्टुडेंट, WhatsApp पर, Telegram पर, Comment में विविन तरीकों से पूछते रहते हैं, नोट्स और क्लासिस के बारे में, तो ये वीडियो उन ही सभी को information देनी के लिए बनाई गई है तो आप देख सकते हैं, पेपर जो है आपका BSE, 4th semester में Physics का, उसका नाम क्या है Modern Physics and Basic Electronics तो आपको पता है, Part A और Part V में Divide है, तो Part A का नाम क्या है Modern Physics आधुनिक जो भौते की हैं, उसकी बाद हम करेंगे, और ये सारी जो है, आपकी इसी चैनल पर, यूट्यूब पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप जा करके अच्छे से अपनी स्टडी को जारी कर सकते हैं, Modern Physics को पढ़ सकते हैं, ठीक है और जो Part B है आपका, जिसका नाम है Basic Electronics, ये जो बुक है आपकी, ये पेड़ बैच में रखी गई है, जिसके लिए एक मामुली सी फीस रखी गई है, तो ये कहाँ पर है, पेड़ बैच में, पेड़ बैच में येदि आप जोइन होना चाहते हैं, तो उसकी इंफोर्मिशन है, वो आपको सैंड कर देना है, इस नमबर पर, लेकिन कहाँ पर? टेलिगराम पर, तो टेलिगराम पर करना है, टेलिगराम चैनल पर नहीं, कई studentshen redefnend हो जाते हैं, टेलिगराम पर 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 संटनली करना है इस नमबर पर, तो आपको पेड़ बैच में जोइन कर लिया बाकी यदि कोई query हूँ तो आप comment box में पूछ सकते हैं syllabus modern physics के अंतगर 4 unit है basic electronics के अंतगर 4 unit है syllabus क्या है आप description box में देखेंगे तो video का link है syllabus की आप वहाँ से जाकर syllabus को समझ सकते हैं अपनी university के syllabus से match कर सकते हैं और यदि आपका syllabus same होता है तो आप modern physics और basic electronics को हमारे youtube channel के माध्यम से paid batch के माध्यम से complete कर सकते हैं तो और कोई query हो तो आप comment box में बता सकते हैं वीडियो को अधिक सधिक share भी कीजिए ताकि students इससे लाभानमित हो सके all the very best